एक बार फिर पीएम मोदी को लेकर बोले अय्यर।
देखा नहीं कि एक व्यक्ति है भारतवर्ष में, Narendra Modi, उनके तीखे हमले आपने नहीं देखे? उनसे जाकर ये सवाल कीजिए। नहीं, वो आपसे नहीं बात करते हैं क्योंकि वो डरपोक हैं और बात नहीं करते हैं मीडिया से।
वापस में
बस मंच पर चलो, क्या
उसके बाद रिपोर्टर पर निकाला गुस्सा।
आप और कोई सवाल नहीं कर
सर तेईस मई का रिजल्ट का लेकर क्या कहेंगे आप? Sir sir result result का idea.
No I will
Thank you thank you very much sir. आप नाराज मत होइए, आप इतने
मैं नाराज हो रहा हूं क्योंकि तुमने गलत इस्तेमाल किया कि मैंने मुझे ऐसे सवाल करते हो।
सॉरी सॉरी सर सर आजकल के करंट में।
इससे पहले पीएम मोदी को बताया था नीच आदमी। ऐसे में क्या एक बार फिर अय्यर करेंगे कांग्रेस का बंटाढार? क्या कहती है श्री Sant Betra Ashoka जी की भविष्यवाणी, वो भी सिर्फ Dharm Gyan पर।
नमस्कार, Dharm Gyan में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ kavita राणा और मेरे साथ मौजूद हैं विश्वविख्यात सुदर्शन चक्र ज्योतिषआचार्य श्री संत बेत्रा अशोका जी, जिनकी ना सिर्फ भविष्यवाणियां बल्कि जितने भी राजनीतिक मुद्दे हैं उनको लेकर किए गए पॉलिटिकल एनालिसिस भी हमेशा शत प्रतिशत सटीक बैठते हैं, जो कि आप देखते आए हैं। सर, एक बार फिर आपका स्वागत है।
नमस्कार।
तो कांग्रेसी नेता मणिशंकर अय्यर एक बार फिर विवादों में आ गए हैं। जी हाँ, जैसे मीडिया ने उनसे 2019 के नतीजों को लेकर पूछा तो उन्होंने ना सिर्फ पीएम मोदी को डरपोक कह दिया बल्कि मीडिया से बदसलूकी भी की। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या पीएम मोदी को नीच बताने वाले मणिशंकर अय्यर का एक बार फिर सामने आ गए हैं, जो उन्होंने अब तक चुप्पी साधी हुई थी और मुंह खोलते हुई मुंह खोलने के बाद क्या अब कांग्रेस की नैया डूबने वाली है? सर, क्या कहेंगे आप?
देखिए, Mani Shankar Aiyar जी की जो एंट्री है ये तो बहुत पहले एक्सपेक्टेड थी कि वो जल्दी आते, लेकिन ठीक है, सातवें चरण से पहले उन्होंने जो एंट्री मारी है बहुत ही भयंकर दी है। मतलब अब ये लगता है कि कांग्रेस को डुबाने वाले बाहर के नहीं हैं, अपने ही लोग हैं। इन्होंने माननीय मोदी जी के लिए, जो आपके देश के प्रधानमंत्री हैं, उनके लिए एक गलत वर्ड यूज़ किया था, नीच, और उसके बाद उन्होंने एक्सप्लेनेशन दी थी कि भैया मेरी हिंदी ठीक नहीं है तो मैं किसी और उसमें बोलना चाह रहा था, मुँह से कुछ और निकल गया।
That is slip of tongue. उसके बाद उनको पार्टी से निकाला गया। फिर जब उन्होंने इतना रोना धोना किया तो पार्टी ने फिर दोबारा ले लिया। अब सातवें चरण से पहले अचानक उनका अवतार दोबारा होता है। बची खुची जो कांग्रेस की थोड़ी बहुत इज्जत थी उसको बर्बाद करने के लिए उन्होंने आके बोला कि मैं अपने नीच वाले वक्तव्य पर कायम हूँ और मैं अपने शब्द वापस नहीं लेता। इसका मतलब क्या हुआ कि आप कांग्रेस के अध्यक्ष को नहीं मानते, क्योंकि जिस चीज़ के कारण आपको बाहर किया गया था उसी चीज़ पे आप दोबारा कायम है, इमटेरियल कि जिस चीज़ के कारण आप पार्टी से बाहर कर दिए गए। अब बताइए कांग्रेस अध्यक्ष की क्या इज्जत रही कि उनको दोबारा हाथ पैर जोड़ने के बाद अगर वापस लिया गया, उसके बावजूद फिर वो उसी पे कायम है और उसकी माइलेज किसको जा रही है। देखिए, मैं बहुत पहले भविष्य ने कर चुका हूँ कि माननीय मोदी जी का जितना विरोध करोगे उनकी प्रतिभा, उनका व्यक्ति व्यक्तित्व उतना निखर कर बाहर आएगा। क्योंकि अगर किसी को उसी के हाइट का व्यक्ति, उसी के कद का व्यक्ति अगर कुछ बात कहता है तो वहां कुछ उसका जो है असर हो सकता है अगेंस्ट वाला। लेकिन एक आदमी अदना कद का व्यक्ति और इतने बड़े व्यक्तित्व के बारे में अगर ऐसा कुछ कहता है तो उसका नुकसान उसी को होता है। मोदी जी को उसका कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि पूरी आवाम जनता भारत की ये जानती है कि मोदी जी क्या हैं और वो देश के लिए किस तरीके से तन मन धन से लगे हुए हैं। 24 में से 18 घंटे देश की सेवा में लगे हुए हैं और हमेशा देश की प्रोग्रेस की सोचते हैं, देश के गरीबों के बारे में सोचते हैं।
सर, एक तरफ मणिशंकर अय्यर की एंट्री होना, उसके बाद उनके ऐसे तीखे वार करना, उनके वारों का पीएम मोदी ने पलटवार करने के बजाय ये कहा कि भले ही मुझे कितनी गाली दे दे, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, इनफैक्ट मैं उनकी गालियों को खुशी से लेता हूँ। तो ऐसे में पीएम मोदी जी का इस तरह का रवैया अपने विरोधियों के खिलाफ तो क्या दर्शाए, क्या दर्शाता है?
देखिए, ये उनका ब्रॉड माइंडनेस है और जो बोल रहे हैं उनके संकीर्ण मान, मानसिकता का जो है प्रत्यक्ष प्रमाण है। इससे बड़ा प्रमाण क्या हो सकता है? जिस चीज़ के लिए आपको पार्टी से निकाल दिया गया, कुछ समय के लिए आप पार्टी से बाहर हुए, फिर अचानक आपकी जब दोबारा नींद खुली, आपको दोबारा पार्टी में ले लिया गया, तो नींद खुलते ही आपने वही बड़बड़ा दिया जिसके कारण आपको बाहर किया था। अब इतना समय भी नहीं है कि राहुल जी उनको बाहर करके कुछ उसकी माइलेज ले पाएँ।
तो कांग्रेस यही कर सकती है कि भैया ये उनका अपना वक्तव्य है, हमारा इसमें कुछ लेना देना नहीं है।
देखिए, सवाल यह भी उठता है कि इन सात चरणों में कहीं ना कहीं क्या पता ऐसा कह सकते हैं कि Mani Shankar Aiyar को कांग्रेस ने साइडलाइन कर दिया और शायद यही बौखलाहट है कि वो अब मीडिया से भी बदसलूकी करने लगे हैं।
ये तो मानसिक विक्षिप्तता, क्योंकि एक बार आदमी गलती करता है तो दोबारा अगर वही व्यक्ति गलती करता है और इस उम्र का करता है और इस स्टेटस का करता है तो ये तो
जो कि अब उन्होंने कह दिया है कि मैं अपने उच्च उस नीच वाले बयान पे माफ़ी नहीं मांगूंगा। और अब
माफ़ी नहीं मांगूंगा, मैं उस पर वैसे ही मतलब जो है स्थिर हूँ, मैं अपना वक्तव्य वापस नहीं लूँगा।
पिछली बार तो Rahul Gandhi जी ने उन्हें निष्कासित कर दिया था, लेकिन अब आपको क्या लगता है Rahul Gandhi जी अब क्या कदम उठा सकते हैं?
अब तो उन्होंने वो इज्जत छोड़ी नहीं है। देखिए, अगर उनका सम्मान करते तो उनको ये वक्तव्य नहीं देना था, क्या ज़रूरत थी इस वक्तव्य को देने की? उन्होंने तो पार्टी अध्यक्ष की भी कोई इज्जत नहीं रखी है। चलो, विपक्ष के नेता के लिए आप ऐसा बोल रहे हैं, कहीं पे कोई आपकी कोई मानसिकता हो सकती है, कोई चाटुकारिता हो सकती है कि कोई खुश होगा उससे, लेकिन उससे तो Rahul Gandhi जी भी माननीय Rahul Gandhi जी भी खुश नहीं हुए थे। तो किसको खुश करने के लिए ये बोल रहे थे? पाकिस्तान को?
सर, सैम पिट्रोडा जी का बयान चौरासी के दंगों को लेकर जो हुआ हुआ, और अब अय्यर जी का बयान मोदी जी को डरपोक बता दिया और अपनी उसी बात पे नीच आदमी वाले बयान पे भी वो कायम है, कहे मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा। तो जिस तरह से जितने भी ये जितने भी नेता हैं जिनकी ज़ुबानी एकदम तीखे प्रहार है BJP से लेकर पीएम मोदी जी के लिए अपशब्द टिप्पणियां करना, और अब नवजोत सिंह सिद्धू ने भी पीएम मोदी को कहें कि काला अंग्रेज बता दिया, तो ऐसे वरिष्ठ कांग्रेसी नेताओं का इस तरह से तीखे प्रहार करना क्या लगता है, क्या क्या यही कारण बनेंगे आगे कांग्रेस की डूबती नैया के पीछे?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखो, 6 अप्रैल को जो ग्रह दशा चेंज हुई थी, 6 अप्रैल को जो नव संवत में जो ग्रह दशा थी, ये उसका प्रभाव है शनि केतु का। ये सब लोग ऐसे ही अनर्गल भाषा बोलेंगे, अनाप शनाप बोलेंगे, जिसकी माइलेज जो है रूलिंग पार्टी को मिलेगी। और ये विधि का विधान है, विनाश काले विपरीत बुद्धि। जब कभी समय खराब आता तो बुद्धि विपरीत हो जाती है। ये मानते हुए, ये जानते हुए, अगर ये पाँच मिनट का समय भी अपने आप को देवें, अपने आप से अपने लिए समय लेके अपने आप से प्रश्न करें कि मोदी जी के लिए ये जो बोल रहे हैं वो क्या वाकई में ठीक बोल रहे हैं, इनको क्या ऐसा बोलना चाहिए, तो इनको इनकी आत्मा ही उत्तर देगी कि आप किस व्यक्ति के लिए क्या बोल रहे हो।
चलिए, हमसे बातचीत करने के लिए इस मुद्दे पे आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
तो कांग्रेस नेताओं के पीएम मोदी को लेकर तीखी बयानबाजी अब 23 मई को कांग्रेस पे कितना भारी पड़ेगा और क्या नतीजे आएंगे, जनता किस तरह से इन सभी चीज़ों को लेगी, ये देखना दिलचस्प होगा। तब तक के लिए मुझे यानी कि kavita राणा को दीजिए इजाज़त।
શ્રીમાન Mani Shankar Aiyar એમણે કહ્યું, આ મોદી તો નીચ જાતિનો છે, આ મોદી તો નીચ છે. ભાઈઓ બહેનો, આ અપમાન, આ અપમાન ગુજરાતનું છે કે નહીં? આ અપમાન ભારતની મહાન પરંપરાનું છે કે નહીં? અરે આ તો મોગલાઈ માનસિકતા છે, જ્યાં ઊંચ નીચના કુસંસ્કાર હિન્દુસ્તાનમાં તમે નાખ્યા. અને આ દેશમાં આ મોગલાઈ સંસ્કાર એવા હતા કે જેના કારણે ગામડામાં કોઈ ભૂતકાળમાં સારા કપડાં પહેરીને નીકળે તો પણ આ મોગલાઈ સંસ્કાર વાળાઓને સહન નહોતા થતા. એમને તકલીફ પડે કે સારો કપડા ધોયેલા, ઇસ્ત્રી કરેલા, મોંઘા કપડા પહેર્યા ને, અરે ગામમાં કોઈ વરઘોડો કાઢે ને જો ઘોડે બેઠો તો એનું આવી બનતું હતું. આ માનસિકતા, આ મોગલાઈ માનસિકતા, સલ્તનતી માનસિકતા, જેના કારણે બીજાને નીચ તરીકે જોવા તમે અમને ગધેડા કીધા, તમે અમને ગંદી નાલીના કીડા કીધા, તમે અમને નીચ જાતિના કીધા, તમે અમને નીચ કીધા, પણ અમે અમારા સંસ્કાર અનુસાર જ જીવવા ટેવાયેલા છીએ. અઢાર તારીખે મતપેટીઓ બતાવશે કે ગુજરાતના સંતાનને આ પ્રકારની ભાષા વાપરો એનો બદલો ગુજરાત કેવી રીતે લેતું હોય છે એ તો તમને ચૌદમી તારીખે, ચૌદમી તારીખે જ્યારે એક એક ગુજરાતી કમળના નિશાન પર બટન દબાવશે ને ત્યારે તમને ખબર પડશે કે આ નીચ શબ્દ શું અર્થ થાય છે.